गुड इवनिंग बच्चों। आवाज़ आ रही है? आवाज़ आ रही है बच्चों? चलो। तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं one shot अपना रिवीजन किसको लेकर? Breathing and exchange of gases. NCERT का अगर ह्यूमन फिजियोलॉजी की बात करें तो उसका भी बहुत इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है और इससे हर साल जब भी हम लोग एनालिसिस करते हैं तो एनालिसिस में इससे भी लगभग ईयरली दो से तीन क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है? दो से तीन क्वेश्चन आ जाते हैं। अब अगर आ, मैं 2021 एग्ज़ाम की बात करूँ तो जस्ट एक सेकेंड 2021 में आ, तीन क्वेश्चन थे इससे बच्चों, ठीक है? तीन क्वेश्चंस थे। तो यानी अगर वेटेज पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। और one shot में हम देखेंगे तो उम्मीद करूँगा एनसीईआरटी लेकर आप बैठेंगे। शुरू करते हैं breathing and exchange of gases. वैसे तो हम लोग रेस्पिरेशन की बात करते हैं कि the process the process in which oxidation of food takes place या breakdown of food takes place in presence of oxygen and energy is released in the form of ATP, तो उसे हम रेस्पिरेशन कहते हैं। और रेस्पिरेशन के तीन स्टेप्स होते हैं। तीन स्टेप्स कौन कौन से? पहला ब्रीदिंग, दूसरा EXCHANGE OF GASES और तीसरा है सेलुलर रेस्पिरेशन। तो ब्रीदिंग और EXCHANGE OF GASES को आप इसी चैप्टर में पढ़ेंगे, सेलुलर रेस्पिरेशन को आप बॉटनी के एक अगले चैप्टर में यानी एक दूसरे चैप्टर में पढ़ेंगे। तो टोटल तीन स्टेप्स हैं जिसमें से पहले और दूसरे स्टेप्स को आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। पहले स्टेप जिसे हम कहते हैं ब्रीदिंग और दूसरा स्टेप जिसे हम कहते हैं EXCHANGE OF GASES। कॉमनली हम इस चैप्टर को रेस्पिरेटरी सिस्टम के नाम से जानते हैं, ठीक है? किस नाम से जानते हैं? रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं, समझते हैं क्या कह रहा है। हम्म, चलिए सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कहाँ से? Breathing and exchange of gases से ही। रेस्पिरेशन किसे कहते हैं? ऑक्सीडेशन ऑफ न्यूट्रिएंट। न्यूट्रिएंट मतलब फूड सब्सटेंस, ठीक है। कहाँ पर होता है oxidation? Inside living cells to release energy in the form of ATP for biological work. तो ये रिलीज करते हैं एनर्जी एटीपी के फॉर्म में, जो हमारी बॉडी में मेटाबॉलिक एक्टिविटीज के लिए रिक्वायर्ड होती है। Breathing and exchange of gases, इसके स्टेप्स हैं, पहला और दूसरा steps. So breathing and exchange of gases, breathing is the exchange of O2 from atmosphere with CO2 produced by the cells. तो रेस्पिरेशन को कंप्लीट करने के लिए ब्रीदिंग और गैसेस का एक्सचेंज पाया जाता है, ये बात को भी हमें ध्यान में रखना है, ठीक है, ये बात को भी हमें ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की बात करें तो अलग-अलग, अ, जो ऑर्गेनिज्म हैं उनमें अलग-अलग रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं। जैसे अगर हम लोअर इनवर्टिब्रेट्स यानी लोअर एनिमल्स की बात करें तो उनमें रेस्पिरेटरी जो स्ट्रक्चर है उनका जनरल बॉडी सरफेस है। जैसे कि स्पॉन्जेस की बात करें, सीलेंट्रेट्स की बात करें, फ्लैटवॉर्म्स की बात करें, सीलेंट्रेट्स जिसमें हाइड्रा जेलीफिशेस आते हैं, फ्लैटवॉर्म्स प्लानेरिया जिसमें आते हैं, टेपवॉर्म्स जिसमें आते हैं, तो इनमें जो रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर है वो इनका जनरल बॉडी सरफेस है। स्किन और मॉइस्ट क्यूटिकल क्या प्रेजेंट होता है इनमें? स्किन और मॉइस्ट क्यूटिकल, ठीक है। अर्थवॉर्म, कुछ एनिमल्स जैसे अर्थवॉर्म, लीच और एम्फीबियंस में मॉइस्ट स्किन से रेस्पिरेशन होता है और स्किन से होने वाले रेस्पिरेशन को क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहा जाता है। याद रहे कोई भी रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन है उसका मॉइस्ट होना कंपलसरी है, अगर वो मॉइस्ट नहीं होगी तो रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन की तरह एक्ट नहीं कर पाएगी। ट्रैकियल ट्यूब्स की बात करें, ये इनसे रेस्पिरेशन होता है, नहीं ट्रैकियल रेस्पिरेशन पाया जाता है आर्थ्रोपोड्स में। तो आर्थ्रोपोड्स में हमें इंसेक्ट, सेंटीपीड, मिलीपीड, स्पाइडर मिलते हैं। गिल्स से भी रेस्पिरेशन पाया जाता है, ठीक है, कुछ आर्थ्रोपोड्स में जो जिनमें बुक गिल्स होता है, तो गिल्स से होने वाले रेस्पिरेशन को ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कहा जाता है। तो ये फिशेस के अलावा जो है टैडपोल्स, प्रॉन्स और फिशेस में भी पाए जाते हैं। याद रहे टैडपोल एम्फीबिया का लार्वा स्टेज है और फिशेस के जैसा रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर उनमें पाया जाता है, जो इस बात को सपोर्ट करता है कि amphibians has originated, sorry, amphibians has originated from fishes, इस बात को सपोर्ट करता है। नेक्स्ट बात आती है लंग्स की, तो लंग्स से होने वाले रेस्पिरेशन को पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहा जाता है and most of the vertebrates में ये रेस्पिरेशन पाया जाता है, ध्यान रहना चाहिए।
फिर बात करें ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम की, यानी हमारी बॉडी में जो रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है तो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के दो पार्ट पाए जाते हैं। एक एयर ट्रैक्ट, वो एयर पैसेज जहाँ से एयर का इनवर्ड और आउटवर्ड मूवमेंट होता है, और दूसरा लंग्स पाए जाते हैं जो प्राइमरी रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर हैं जहाँ पे गैस एक्सचेंज होता है। तो हमारी जो बुक है एनसीईआरटी, उसमें जो डायग्राम बना हुआ है उसमें ये हमें फॉलोइंग पार्ट्स दिखते हैं। हमें एपिग्लॉटिस दिखता है जो कि ग्लॉटिस के ऊपर एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है, लैरिंग्स दिखता है, ट्रैकिया दिखता है। फिर उसके बाद बात करें तो लंग्स को कवर करने वाली मेम्ब्रेन दिखती है जिसे प्लूरल मेम्ब्रेन कहा जाता है। और ट्रैकिया जो डिवाइड होता है तो दो डिविजन्स बनते हैं, ब्रोंकस बनते हैं, ईच ब्रोंकस लंग्स में एंटर करते हैं। हमें ट्रांसवर्स सेक्शन, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन में रिब्स दिखते हैं, वन पेयर ऑफ लंग्स दिखते हैं। नीचे की तरफ जो है डायफ्राम पाया जाता है, डायफ्राम, और फिर इधर जो है एल्वियोलाई, जो सैक लाइक मतलब जो बलून लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं एल्वियोलर सैक के अंदर, उन्हें एल्वियोलाई, दोनों प्लूरल फ्लूइड, दोनों प्लूरल मेम्ब्रेन के बीच में प्लूरल फ्लूइड पाया जाता है। और ब्रोंक्यूल्स यानी टर्मिनल जो ट्यूबुलर पार्ट है, लास्ट में जो ट्यूबुलर पार्ट प्रेजेंट है जिसे हम ब्रोंक्यूल्स कह रहे हैं, ठीक है। एयर पैसेज की बात करें तो एयर हमारी बॉडी में अंदर कैसे जाती है, तो ये भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। कंडक्टिंग पार्ट यानी वो पार्ट जहाँ से एयर का मूवमेंट होता है, एटमॉस्फेरिक एयर का बॉडी के अंदर जो मूवमेंट होता है, तो conducting part which transport the atmospheric into the alveoli, clear it from foreign particles. तो उनमें से फॉरेन पार्टिकल्स को रिमूव करते हैं, कोई हार्मफुल पार्टिकल है, कोई डस्ट पार्टिकल है, कैसे करते हैं आपको मालूम है, उसका पूरा एक हमने डिस्क्रिप्शन देखा है। नेजल पैसेज में कुछ ऐसे सिस्टम्स पाए जाते हैं जो एयर को प्यूरिफाई करते हैं, ह्यूमिडिफाई करते हैं, यानी एयर कंडीशनिंग करते हैं, टेम्परेचर और मॉइस्चर बैलेंस करते हैं, and bring the air to body temperature, और उस एयर को बॉडी टेम्परेचर तक ले आते हैं। क्या वो पैसेज है जहाँ से एयर जो है बॉडी में एंटर करती है और एल्वियोलाई तक पहुँचती है, यानी उस पॉइंट तक पहुँचती है जहाँ पर गैस एक्सचेंज होता है। तो ये सीक्वेंस बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। External nostril, nasal passage, nasal chamber यानी nasal cavity, pharynx, glottis, larynx, trachea, primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi. और उसके बाद लिखा है ब्रोंकियोल, एनसीईआरटी में लिखा है ये इनिशियल ब्रोंकियोल है बच्चों। क्या है ये? Initial bronchiole, then terminal bronchiole, ठीक है। उसके बाद respiratory bronchiole and then alveolar duct. ये पैसेज है, ये सीक्वेंस है, हमें याद रखना है। कभी-कभी ऐसा है कि कुछ जगहों पर, जैसे एनसीईआरटी में ही दो जगहों पर अलग-अलग ये बात लिखी है कि एक जगह केवल ब्रोंकियोल की बात की हुई है, यहाँ पर जो हमने देखा केवल ब्रोंकियोल की बात की है, और एक जगह पर इसे इनिशियल ब्रोंकियोल बोला गया, तो ये इनिशियल ब्रोंकियोल है, याद रखना, ठीक है।
यही वो पैसेज है जहाँ से एयर का मूवमेंट अंदर होता है। तो हम इसे क्या कह रहे हैं? इनिशियल ब्रोंक्यूल, ठीक है, इनिशियल ब्रोंक्यूल यानी ये कंडक्टिंग पार्ट है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का। Each terminal bronchiole give rise, each terminal bronchiole give rise to many very thin and vascularized alveoli in lungs. तो हर एक टर्मिनल ब्रोंक्यूल से बहुत सारे एल्वियोलाई अटैच पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत सारे एल्वियोलाई अटैच पाए जाते हैं। फिर उसके बाद बात करें अगर आगे के स्ट्रक्चर्स की, तो हमारा जो रेस्पिरेटरी पैसेज में हमें कार्टिलेजिनस हार्ड स्ट्रक्चर मिलता है जिसे हम लैरिंग्स या साउंड बॉक्स कहते हैं या वॉइस बॉक्स कहते हैं। इसमें पाए जाते हैं वोकल कॉर्ड जिनमें वाइब्रेशन से साउंड प्रोडक्शन पाया जाता है, ठीक है। स्वेलो जब करते हैं कोई भी फूड या वाटर तो एपिग्लॉटिस जो है ये हमारे रेस्पिरेटरी पैसेज को क्लोज कर देता है और ये फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है जो ग्लॉटिस के ऊपर पाया जाता है। And this epiglottis is made up of very thin elastic cartilage flap, यानी इलास्टिक कार्टिलेज का बना होता है जो ग्लॉटिस यानी हमारे रेस्पिरेटरी पैसेज की ओपनिंग को क्लोज करता है और उस रेस्पिरेटरी पैसेज में फूड और वाटर की एंट्री को रोकता है। फिर लैरिंग्स के नीचे हमें ट्रैकिया मिलता है। ट्रैकिया क्या है? ट्रैकिया वो ट्यूब्स है, ठीक है। ट्रैकिया वो ट्यूब है जिनसे एयर हमारे लैरिंग्स से थोरेसिक कैविटी में आगे की तरफ पहुँचती है और इसी के डिवीजन से ब्रोंकाई बनते हैं और ब्रोंकाई जो है लंग्स में एंटर करते हैं और इनमें पाई जाती हैं इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग्स जो कि सी शेप की होती हैं। आपको मालूम है ये सी शेप कार्टिलेजिनस रिंग्स बनी होती हैं हाइलाइन कार्टिलेज की। It is the hardest cartilage present in body. क्यों होती है सी शेप, ये आपने डिटेल में क्लास में पढ़ा हुआ है, जो एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन हमने पढ़ा हुआ है कि क्यों पाई जाती है और सी शेप पाए जाने से क्या बेनिफिट है, ठीक है। तो यहाँ पर उन्हीं उन पॉइंट्स को ही डिस्कस करेंगे जो एनसीईआरटी में है और हमारे इस टॉपिक से रिलेटेड है। फिर बात करते हैं lungs situated in thoracic region. Lungs हमारे प्राइमरी रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर जो थोरेसिक रीजन में यानी थोरेसिक कैविटी में पाए जाते हैं और डायफ्राम यानी हमारी लंग्स के नीचे एक मस्कुलर लेयर प्रेजेंट होती है which is found to be concave towards abdomen in relax stage. Relax stage में ये किधर होती है? कॉन्केव टुवर्ड्स एब्डोमेन। बच्चों ये देखो, ये रिलैक्स कंडीशन है इसके डायफ्राम, ये जो लेयर है रिलैक्स कंडीशन है, कॉन्केव टुवर्ड्स एब्डोमेन याद रखना है।
Right lungs have three lobes. Right lung जो है बड़ा होता है, उसमें तीन लोब्स पाए जाते हैं, right superior, right middle, right inferior. Left lungs में दो लोब पाए जाते हैं, छोटा होता है क्योंकि लेफ्ट साइड हार्ट होता है, जिसलिए वो भी थोड़ा सा स्पेस ऑक्यूपाई करता है, जिसकी वजह से लेफ्ट लंग का साइज छोटा होता है। Lungs are covered with double layered pleura. Lungs को कवर करती हैं, दोनों लंग्स को सेपरेट प्लूरल मेम्ब्रेन या प्लूरा कवर करती हैं, डबल लेयर होती हैं। बाहर वाली जो प्लूरल मेम्ब्रेन है उसे पेराइटल प्लूरा कहते हैं, अंदर जो लंग्स की तरफ है उसे विसरल प्लूरा कहते हैं, और इन दोनों के बीच में प्लूरल फ्लूइड पाया जाता है जो फ्रिक्शन को रिड्यूस करता है और ल्यूब्रिकेशन का काम करता है। तो जब भी लंग्स हमारे एक्सपैंड होते हैं, यानी हम जब ब्रीद इन ब्रीद आउट करते हैं, तो वो बलून की तरह क्या करते हैं, फैलते और सिकुड़ते हैं। तो जब बलून की तरफ फैलते और सिकुड़ते हैं तो उस समय इनके बीच में फ्रिक्शन ना हो, उसके लिए ये प्लूरल फ्लूइड पाया जाता है। फिर बात करते हैं लंग्स की, तो लंग्स में हमें क्या-क्या स्ट्रक्चर्स मिलते हैं। लंग्स के अंदर bronchi, bronchiole and alveoli. Bronchi and bronchiole conducting part है, एल्वियोलाई वो बलून लाइक पार्ट है जहां पे गैस एक्सचेंज परफॉर्म होता है। Alveoli and their duct form the respiratory structure, यानी respiratory part of respiratory system, exchange part of respiratory system. Alveoli are the structural and functional unit of lungs. Alveoli हमारे लंग्स के स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है जहां पे गैस एक्सचेंज होता है by the process of simple diffusion. किस प्रोसेस से? Simple diffusion. Steps of respiration की बात करें तो हमें सबसे पहला स्टेप जो है ब्रीदिंग मिलता है। ब्रीदिंग यानी पल्मोनरी वेंटिलेशन इसे कहा जाता है, जो एयर का इनवर्ड और आउटवर्ड मूवमेंट है इसी को पल्मोनरी वेंटिलेशन कहा जाता है। सेकेंड स्टेप हमें मिलता है gas exchange between lungs and alveoli, यानी लंग्स, एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में जो गैस एक्सचेंज होता है। थर्ड हम बात करें तो गैस ट्रांसपोर्ट बिटवीन O2 और CO2 का जो गैस का ट्रांसपोर्ट है। फोर्थ पॉइंट बात करें तो gas exchange between blood and tissue, body tissue और ब्लड के बीच में गैस एक्सचेंज की जिस टिश्यू में ऑक्सीजन को पहुंचना है वो ऑक्सीजन उस टिश्यू में पहुंच पाए। और फिर फिफ्थ स्टेप जो सेलुलर रेस्पिरेशन परफॉर्म होना है सेल्स के अंदर जिसमें ऑक्सीजन यूज होगा। तो ये वो स्टेप्स हैं जो रेस्पिरेशन में इन्वॉल्व होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
यहाँ पर जो हमारा मैकेनिज्म ऑफ़ ब्रीदिंग है, यानी मैकेनिज्म ऑफ़ ब्रीदिंग में इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन, ब्रीदिंग के दो स्टेप्स हैं, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन। क्या है inspiration? The process of inward movement of air. तो ये जो इनवर्ड मूवमेंट है ये एक्टिव इनटेक है, एक्टिव प्रोसेस है, इसमें एनर्जी खर्च होती है क्योंकि मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है। सबसे पहले क्या होता है? डायफ्राम में कॉन्ट्रैक्शन होता है। ये पहला स्टेप है इंस्पिरेशन का, पहला स्टेप। डायफ्राम बिकम फ्लैट। पहले जो कर्व था यानी कॉन्केव था, किधर? एब्डोमेन की तरफ, अब वो कैसा हो जाता है? अब वो फ्लैट हो जाता है, और फ्लैट हो जाता है तो ऊपर से नीचे का जो लेंथ है, जिसे एंटीरियो पोस्टीरियर लेंथ या anterior posterior axis of thoracic cavity increases, जिससे थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ जाता है। दूसरा है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल में कॉन्ट्रैक्शन। ये मसल रिब्स के बीच में पाई जाती है, बाहर की तरफ पाई जाती है, इसलिए इसका नाम है एक्सटर्नल मसल। और रिब्स के बीच में है तो इसे इंटरकोस्टल मसल पाया जा, कहा जाता है। मसल्स फाउंड बिटवीन रिब्स, ये बाहर की तरफ होती है, इसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है तो ये रिब्स और स्टर्नम, हमारी जो चेस्ट बोन है, रिब्स और स्टर्नम को फॉरवर्ड और अपवर्ड लिफ्ट करती है। तो lift up the ribs and sternum causes increase of thoracic cavity. तो इससे आगे से पीछे वाली जो लेंथ है वो बढ़ जाती है, जिसे डोर्सो वेंट्रल लेंथ या डोर्सो वेंट्रल एक्सिस कहा जाता है। इससे थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम और ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम और ज्यादा बढ़ जाता है। तो जितना वॉल्यूम ज्यादा बढ़ेगा, थोरेसिक कैविटी का प्रेशर यानी इंट्रापल्मोनरी प्रेशर कम हो जाता है। किससे कम हो जाता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। और इस प्रेशर को बराबर करने के लिए एयर मूव कर जाती है लंग्स के अंदर, और इससे क्या गवर्न होता है? इससे इंस्पिरेशन गवर्न होता है। जरा देखेंगे इस डायग्राम को। सबसे पहले इस डायग्राम में क्या हो रहा है बच्चों, देखेंगे ध्यान से। डायग्राम में जो डायफ्राम पहले कर्व था, ठीक है, जो डायफ्राम पहले कर्व था, इधर देखिए ये पहले नॉर्मल कंडीशन में है, ये डायफ्राम क्या हो गया? फ्लैट हो गया। फ्लैट होने से इतनी लेंथ बढ़ गई। कौन सी लेंथ है ये? एंटीरियो पोस्टीरियर लेंथ। कौन सी लेंथ है? एंटीरियो पोस्टीरियर लेंथ। लिखो भाई कमेंट में, एंटीरियो पोस्टीरियर लेंथ बढ़ जाती है डायफ्राम से, ये वाली लेंथ एंटीरियो पोस्टीरियर लेंथ, ऊपर से एंटीरियर, नीचे की तरफ पोस्टीरियर, एंटीरियो पोस्टीरियर लेंथ। और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल में कॉन्ट्रैक्शन से ये लेंथ बढ़ जाती है, जिसे डोर्सो वेंट्रल लेंथ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डोर्सो वेंट्रल लेंथ। तो एंटीरियो पोस्टीरियर लेंथ और डोर्सो वेंट्रल लेंथ दोनों बढ़ गई, थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ गया, एयर प्रेशर कम हो गया, air move inside to equalize the pressure. ये बात हो गई किसकी? इंस्पिरेशन की।
एक्सपिरेशन की बात करें, ये पैसिव मूवमेंट है। पैसिव मूवमेंट मतलब इसमें एनर्जी खर्च नहीं होती और ये बात हो रही किसको, कौन से एक्सपिरेशन की? नॉर्मल एक्सपिरेशन की। तो जो मसल्स यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट हुई थी इंस्पिरेशन में, यहाँ पर उनका रिलैक्सेशन पाया जाता है तो डायफ्राम रिलैक्स होता है तो it will become curve towards abdomen. External intercostal muscle relax होती है तो डोर्सोवेंट्रल एक्सिस कम हो जाएगी, जिससे अंदर का वॉल्यूम, थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम कम होगा, एयर प्रेशर बढ़ेगा and air will move outside to equalize the pressure और इस तरह से डायफ या बोला जाए एक्सपिरेशन जो है गवर्न होगा। तो एक्सपिरेशन गवर्न होगा during this intercostal muscle and diaphragm relax. Intercostal muscle और डायफ्राम रिलैक्स कर गया। Volume of thoracic cavity decreases, thoracic cavity का वॉल्यूम डिक्रीज हो गया, जिससे पल्मोनरी वॉल्यूम, ठीक है, पल्मोनरी वॉल्यूम कम हो गया, इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर बढ़ गया और इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर बढ़ा तो air move outside to equalize the pressure. Air जो है बाहर मूव कर जाएगी, किसको इक्वलाइज करने के लिए? प्रेशर को इक्वलाइज करने के लिए। During forceful expiration abdominal muscles and inner intercostal muscle contract. तो जब भी फोर्सफुल एक्सपिरेशन होगा बच्चों तो ये एक्टिव प्रोसेस होगा। फोर्सफुल एक्सपिरेशन कैसा प्रोसेस होगा? एक्टिव प्रोसेस। इसमें एटीपी खर्च होगी, इसमें एनर्जी खर्च होगी। जो पैसिव है, पैसिव का मतलब नॉर्मल एक्सपिरेशन, ठीक है, पैसिव का मतलब नॉर्मल एक्सपिरेशन। नॉर्मल एक्सपिरेशन जो है पैसिव प्रोसेस है, इसमें कोई भी एटीपी खर्च नहीं होती, याद रखना है। फिर कुछ वॉल्यूम्स आते हैं, हमने पढ़ा हुआ है, देखते हैं। पहला है हमारे लंग्स के वॉल्यूम्स और कैपेसिटीज। सबसे पहला है tidal volume. Normal breathe in breathe out में जो एयर अंदर और बाहर आती है, जिसका इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन होता है, उसे टाइडल वॉल्यूम कहा जाता है। कितना होता है? 500 ml, ठीक है। और एक मिनट में लगभग अगर हम बात करें तो 15 टू 18 बार हम ब्रीद इन ब्रीद आउट यानी ब्रीदिंग करते हैं, तो हमारा जो वन मिनट का टाइडल वॉल्यूम है वो आ जाता है 6000 से लेके 8000 ml। नेक्स्ट आता है इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम या आईआरवी, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, जिसे कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंटल एयर कहा जाता है। नॉर्मल ब्रीदिंग करने के बाद फोर्सफुल ब्रीदिंग करने पर जो एयर अंदर जाए उसे आईआरवी, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहा जाता है और ये 2500 से 3000 ml तक पाया जाता है। ERV, the amount of air expired forcefully after normal expiration, इसे कहा जाता है ईआरवी। वॉल्यूम होता है 100 से 1000 ml।
फिर residual volume RV forceful expiration करने के बाद भी हमारे लंग्स में जो एयर प्रेजेंट रह जाती है उसे बोलते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम या आरवी और ये एयर कभी भी हमारे लंग्स से बाहर नहीं आती and this air can not be measured by respirometer फिर कुछ कैपेसिटीज आती हैं, जैसे इंस्पिरेटरी कैपेसिटी इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या है? The total amount of air that can be expired after a normal inspiration total amount of air that can be inspired after normal expiration तो ये हो जाएगा टीवी प्लस आईआरवी यानी 3500 के आसपास 3500 ml के आसपास। Expiratory capacity the total volume of air expired after a normal inspiration normal inspiration के बाद जो टोटल एयर एक्सपिरेशन कर सकते हैं तो टाइडल वॉल्यूम प्लस ईआरवी ये आ जाएगा 1500 से 1600 ml functional residual capacity normal expiration करने के बाद जो एयर लंग्स में रहती है, उसे कहते हैं एफआरसी और इसमें क्या क्या मिलेगा? ईआरवी प्लस आरवी यानी expiratory reserve volume plus reserve volume residual volume इसे कहा जाता है 2300 ml के आसपास मिलेगा एफआरसी फिर आता है vital capacity the total amount of air that can be expired forcefully after forceful inspiration तो इसे कहते हैं वाइटल कैपेसिटी ये उल्टा भी हो सकता है। The total amount of air that can be expired after forceful inspiration या the total amount of air that can be inspired after forceful expiration. और इसमें E R V plus T V plus I R V तीनों होंगे। लगभग लगभग 4500 के एम एल के आसपास ये मिलेगा क्या? वाइटल कैपेसिटी ठीक है 3500 से 4500 ml के आसपास मिलेगा वाइटल कैपेसिटी फिर आता है टोटल लंग कैपेसिटी क्या होता है? The total amount of air can be present in the lungs after maximum inspiration इसमें R V plus E R V plus T V plus I R V या V C plus R V is equal to six thousand M L तक पाया जाता है। फिर हमारा जो रेस्पिरेटरी पैसेज है, जो ट्रैक है, उस ट्रैक में भी कुछ एयर प्रेजेंट होती है, जो कभी भी रेस्पिरेशन या गैस एक्सचेंज में इन्वॉल्व नहीं होती, उसे कहा जाता है डेड वॉल्यूम। और वो जो स्पेस है, उस स्पेस को कहते हैं डेड एयर स्पेस और डेड वॉल्यूम होता है लगभग 150 ml ये टीएलसी से अलग पाया जाता है, जो रेस्पिरेटरी पैसेज है, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है, उसमें प्रेजेंट होता है। नॉर्मल रेस्पिरेटरी साइकिल में एक रेस्पिरेशन की बात करें तो उसमें एक इंस्पिरेशन और एक एक्सपिरेशन होता है। नॉर्मल रेस्पिरेटरी साइकिल की बात करें तो ब्रीदिंग रेट जो है 12 से 16 टाइम्स पर मिनट नॉर्मल ब्रीदिंग पाया जाता है, ठीक है। रेस्पायरोमीटर या स्पायरोमीटर वो डिवाइस है, वो इंस्ट्रूमेंट है जिसकी वजह से हम रेस्पिरेटरी रेट को मेजर करते हैं।
फिर बात आती है गैस एक्सचेंज की। तो गैस एक्सचेंज हमारी बॉडी में दो जगह पर होता है, एक लंग्स के अंदर जहाँ एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में गैस एक्सचेंज होता है, दूसरा ऑर्गन्स के अंदर जहाँ ब्लड और टिश्यू के बीच में गैस एक्सचेंज पाया जाता है। तो दो ऐसी पोजीशंस हैं जहाँ पर गैस एक्सचेंज होता है, लेकिन दोनों ही जगह पर जो गैस एक्सचेंज होता है वो सिंपल डिफ्यूजन से होता है। इसमें एनर्जी खर्च नहीं होती और सिंपल डिफ्यूजन से हो रहा है तो ये मैन, ये जो है डिपेंड करता है किसके ऊपर, कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस के ऊपर और प्रेशर डिफरेंस के ऊपर। तो हमारा जो एटमॉस्फेरिक एयर है वो कई गैसेस का मिक्सचर है और एटमॉस्फेरिक एयर में हर एक गैस का अपना अलग कंसंट्रेशन और अपना अलग प्रेशर है। उन्हीं सब गैसों का मिला जुला प्रेशर हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहते हैं। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर में किसी एक गैस का अकेले का जो कंट्रीब्यूशन है, अकेले का जो प्रेशर है, उसे पार्शियल प्रेशर कहा जाता है। तो यहाँ पर बात आ जाती है एटमॉस्फेरिक एयर में अगर हम ऑक्सीजन की बात करें तो PO2 यानी पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन वो मिलता है कितना, 159। ये वैल्यूज याद रखना भाई, बहुत पूछा जाता है। जरा चैट में लिखो कि एटमॉस्फेरिक एयर में, अच्छा लिखा तो है, एटमॉस्फेरिक एयर में PO2 का कॉन्सेंट्रेशन कितना है, PO2 का जो वैल्यू है वो कितना है 159 mm ऑफ Hg और PCO2 0.3 mm of Hg। फिर एल्वियोलाई में कितना हो जाता है 104 और PCO2 40। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कितना होता है 40 PO2 और PCO2 45। यहाँ पे ध्यान रखना। और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में PCO2 का जो प्रेशर है यानी partial pressure of CO2 is found to be higher than partial pressure of oxygen. Oxygenated blood में 95 PO2 and 40 PCO2, tissues के अंदर 40 PO2 and 45 PCO2 हमें मिलता है, ठीक है। PO2 in alveoli is more than in blood. PO2 alveoli में ज्यादा है ब्लड के कंपैरिजन में, ब्लड में कितना है 40, तो यहाँ से PO2 alveoli से ब्लड में आसानी से चला जाता है ताकि अपने प्रेशर को मैनेज कर सके। So diffusion occur through capillary और PCO2 डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में ज्यादा था 45 और एल्वियोलाई में 40, तो CO2 बाहर की तरफ मूव करता है यानी डिफ्यूज होके एल्वियोलाई में आता है। सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस की बात करें तो O2 और CO2 के बीच में पूछा जाता है। O2 और CO2 के बीच में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन या बोला जाए CO2 की सॉल्युबिलिटी ऑक्सीजन से 20 से 25 टाइम्स ज्यादा होती है, 20 से 25 टाइम्स ज्यादा होती है। और अगर ऑक्सीजन से पूछा जाए CO की सॉल्युबिलिटी तो वो लगभग 250 टाइम्स ज्यादा होती है। और CO2 से पूछा जाए CO की सॉल्युबिलिटी, कार्बन मोनोऑक्साइड की सॉल्युबिलिटी, तो वो लगभग 10 टाइम्स ज्यादा होती है in comparison to CO2। CO2 से 10 टाइम्स ज्यादा, O2 से 250 टाइम्स ज्यादा।
ठीक है, याद रखना है ये अपने को। अब गैस एक्सचेंज देखो कहाँ कहाँ हो रहा है और कैसे हो रहा है। तो रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन हमने बोला कि एल्वियोलाई, एल्वियोलाई के अंदर ये हमें रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन दिख रही है। तो ये जो एल्वियोलाई के लेयर है ये क्या है बेटा? सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम। एंडोथीलियम की जो लेयर है वो क्या है? सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम यानी एल्वियोलाई की लेयर। इन दोनों के बीच में क्या पाई जा रही है? बेसमेंट मेम्ब्रेन, जो कि इरेगुलर फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ है। किसका बना है? इरेगुलर फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ है। तो thickness of membrane, the diffusion membrane is made up of, diffusion membrane बनी होती तीन लेयर्स की, कौन कौन सी? एल्वियोलाई की सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम, कैपिलरी की एंडोथीलियम और इन दोनों के बीच में बेसमेंट मेम्ब्रेन। इन तीनों लेयर्स को क्रॉस करके O2 और CO2 का एक्सचेंज होता है और तीनों लेयर्स की थिकनेस कितनी मिलती है? 0.5 माइक्रॉन। कितनी मिलती है? 0.5 माइक्रॉन। तो बहुत पतली लेयर होती है, इसलिए गैस एक्सचेंज पॉसिबल होता, हो पाता है। और एल्वियोलाई की वजह से लंग्स का सरफेस एरिया बहुत बढ़ जाता है और टोटल ये कितना पहुँच जाता है? 80 टू 100 मीटर स्क्वायर ये हमारे लंग्स का सरफेस एरिया पहुँच जाता है। अब यहाँ पे इस डायग्राम को देखिए, यहाँ पर क्या हो रहा है, जो एल्वियोलाई का जो डायग्राम है यहाँ पे देखिए, यहाँ गैस एक्सचेंज होता है, O2 अंदर जाता है, CO2 बाहर आता है। कैसे होता है? सिंपल डिफ्यूजन से होता है। अब सर्कुलेशन की देखेंगे तो दो जगह पर गैस एक्सचेंज हमें मिलेगा, एक एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में और दूसरा ब्लड और टिश्यू के बीच में। ठीक है, ऊपर वाला कहाँ? एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में, O2 अंदर जाता है, CO2 बाहर आता है। और दूसरा ब्लड और टिश्यू के बीच में, जहाँ पर O2 अंदर जाता है और CO2 tissue से निकल के ब्लड में आता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये हमें पार्शियल प्रेशर याद रखना है। एल्वियोलाई एयर में PO2 104 हमने अभी जो देखा है। यहाँ पर देखें ऑक्सीजनेटेड ब्लड या सिस्टमिक आर्टरी में पूछ देता है PO2 कितना, PCO2 कितना, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में पूछ देता है PO2 40 और PCO2 45। ऑक्सीजनेटेड ब्लड में PO2 95 and PCO2 40 mm of Hg, millimetre of Hg, ये पार्शियल प्रेशर है। फिर बात आती है EXCHENGE OF GASES की, यानी ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस की। तो O2 और CO2 ये दो मेन गैसेस हैं जिनका ट्रांसपोर्ट होता है। सबसे पहले बात O2 की करें तो नॉर्मल कंडीशन में ब्लड प्लाज्मा 3% ऑफ O2 को डिसॉल्व फॉर्म में ट्रा-, ट्रांसपोर्ट करता है और जो हेमोग्लोबिन है वो रिमेनिंग 97% ऑफ ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है। और हेमोग्लोबिन जो कि एक रेड कलर रेस्पिरेटरी पिगमेंट है जो ब्लड में प्रेजेंट होता है, आरबीसी के अंदर पाया जाता है और इसी में ऑक्सीजन इस हेमोग्लोबिन से बाइंड करता है, टू फॉर्म ऑक्सी हेमोग्लोबिन क्या बनाने के लिए? Oxy haemoglobin and this process is known as oxygenation इस प्रोसेस को कहा जाता है oxygenation. Binding of hemoglobin with oxygen is known as oxygenation. One molecule of hemoglobin can carry, one molecule of hemoglobin has four structures of heme and one molecule of hemoglobin can carry four oxygen molecules. कितने को कैरी कर सकता है? फोर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स और O2 यानी ऑक्सीजन और हेमोग्लोबिन की जो बाइंडिंग है, ये डिपेंड करती है पार्शियल प्रेशर ऑफ़ ऑक्सीजन पे, पार्शियल प्रेशर ऑफ़ CO2 पे, हाइड्रोजन H plus ion पे और साथ ही साथ टेम्परेचर पे। यानी ये चार ऐसे फैक्टर हैं जिन पर ये डिपेंड करता है। बड़ी बात क्या हो रही है, ध्यान से सुनो। जब PO2 high होगा, ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन हाई होगा, PCO2 कम होगा, यानी लंग्स की बात हो रही है, लंग्स की बात हो रही है, तो हेमोग्लोबिन और ऑक्सीजन बाइंड होके ऑक्सी हेमोग्लोबिन बनाएँगे। और जब टिश्यू में जाएँगे तो वहाँ पे टिश्यू में PO2 कम होगा, PCO2 ज्यादा होगा, वहाँ पे ये ऑक्सी हेमोग्लोबिन ब्रेक कर जाएगा। ठीक है, ब्रेक कर जाएगा तो वापस हेमोग्लोबिन अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन अलग हो जाएगा टिश्यूज के पास, तो वो ऑक्सीजन अवेलेबल हो पाएगा किसके लिए? टिश्यूज के लिए। In the alveoli high PO2, low PCO2 and less H plus ion concentration and lower temperature exist. ठीक है, लो टेम्परेचर एग्जिस्ट करता है और ये सब फेवर करते हैं किसको? फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सी हेमोग्लोबिन को। कहां पर? एल्वियोलाई में। वहीं टिश्यूज में इनका उल्टा होता है, टिश्यू में low PO2, high PCO2 and high H plus ion मिलते हैं एंड हाई टेम्परेचर एग्जिस्ट। जो वहां पर जो ऑक्सी हेमोग्लोबिन है वो डिसोसिएट हो जाता है, यानी ब्रेक हो जाता है, जिससे हेमोग्लोबिन अलग और ऑक्सीजन अलग हो जाता है और फिर वो ऑक्सीजन उस टिश्यूज को अवेलेबल हो पाता है, उन सेल्स को अवेलेबल हो पाता है। क्या करने के लिए सेल्स को अवेलेबल हो पाता है? ऑक्सीजन जो है रेस्पिरेशन, सेलुलर रेस्पिरेशन परफॉर्म करने के लिए। Each 100 ml of oxygenated blood can deliver only 5 ml of O2. Carry करना नहीं, डिलीवर करना। कितना उसके पास होता है? कैरी करता है 20 ml, उसका 25% डिलीवर करता है। तो 20 ml है, उसका 25% यानी 5 ml deliver करता है नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन में। अब ये जो ऑक्सी हेमोग्लोबिन है उसका ब्रेक होना यानी डिसोसिएशन ऑफ ऑक्सी हेमोग्लोबिन, ये किस पर डिपेंड करता है? तो ये डिपेंड करता है बच्चों, याद रखना, ये डिपेंड करता है factors like PCO2, H plus ion and temperature. ठीक है, नॉर्मल आइडियल कंडीशन में जो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व है वो हमें सिग्मॉइड मिलता है। कैसा मिलता है? सिग्मॉइड। ठीक है, ध्यान रखना, सिग्मॉइड मिलता है। लेकिन जब अगर PCO2 बढ़ेगा, PCO2 बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा और पीएच कम होगा, यानी एसिडिक होता जाएगा। तो इधर किधर शिफ्ट होगा? ये शिफ्ट होगा राइट साइड। किधर शिफ्ट होगा? राइट साइड। और जब इसका अपोजिट होगा तो ये किधर शिफ्ट होगा? Left side. अपोजिट का मतलब PCO2 कम होगा, ठीक है, H प्लस आयन बढ़ेगा, H plus ion, H plus ion मतलब एसिडिटी बढ़ेगी या पीएच बढ़ेगा, इसको कंफ्यूज मत हो, इसको मैं बोल रहा हूं पीएच बढ़ेगा। पीएच बढ़ेगा मतलब बेसिक की तरफ जाएगा और टेम्परेचर कम होगा, तो ये किधर शिफ्ट करेगा? लेफ्ट साइड। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रहे, ठीक है। वहीं CO2 ट्रांसपोर्ट की बात करें तो CO2 ट्रांसपोर्ट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि ये तीन तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है। CO2 का ट्रांसपोर्ट जो है तीन तरीके से होता है। कौन इसको फेवर करता है? In tissue high PCO2 due to catabolism and low PO2। Catabolism यानी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती हैं तो टिश्यूज के अंदर CO2 बढ़ जाता है, O2 कम हो जाता है और ये फेवर करता है गैस एक्सचेंज, ठीक है। अब CO2 का ट्रांसपोर्ट तीन तरीके से होता है, तो बात करें अगर तो कार्बोनिक एसिड किस फॉर्म में? कार्बोनिक एसिड के फॉर्म में सेवन परसेंट ऑफ टिश्यूज जो है वो सेवन परसेंट ऑफ CO2 जो है वो प्लाज्मा में डिसॉल्व होकर ट्रांसपोर्ट होता है in the form of carbonic acid. RBC के अंदर पहला फॉर्म जो है कार्बामिनो हेमोग्लोबिन, यानी जो हेमोग्लोबिन है वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बाइंड होता है, 20 से 25% क्या बनाता है? कार्बामिनो हेमोग्लोबिन। और आरबीसी के अंदर एक दूसरा फॉर्म भी है बाइकार्बोनेट फॉर्म, जिसे 70% कहते हैं। इसमें आरबीसी के अंदर एंजाइम कार्बोनिक एनहाइड्रेज, ठीक है, 70% बाइकार्बोनेट के फॉर्म में होता है। आरबीसी के अंदर एंजाइम है carbonic anhydrase, it is slightly present in plasma also. और ये जो ट्रांसपोर्ट का मैकेनिज्म है इसे हैमबर्गर फिनोमिना या क्लोराइड शिफ्ट मैकेनिज्म कहा जाता है। अगर आप नहीं पढ़े हो कॉपी उठा के देखो, आपको डिटेल में मिलेगा। अब दो बातें होती हैं यहाँ पर जो हम देख रहे हैं, आरबीसी के अंदर ये चलने वाला प्रोसेस है, ठीक है। आरबीसी के अंदर ये पूरा प्रोसेस आरबीसी के अंदर गवर्न होता है। कैसे CO2 और वाटर मिल जाते हैं, कार्बोनिक एसिड बनता है, कार्बोनिक एसिड ब्रेक कर जाता है तो हमें बाइकार्बोनेट और H प्लस आयन मिलते हैं। ये बाइकार्बोनेट आरबीसी से बाहर मूव कर जाता है और इसके एक्सचेंज में क्लोराइड आयन अंदर आता है, जिसे बोलते हैं क्लोराइड शिफ्ट मैकेनिज्म। तो याद रहे बाइकार्बोनेट के फॉर्म में जो एक्सचेंज होता है 70% और टोटल आरबीसी के अंदर 70 प्लस 25% यानी 23 से 25, ये दोनों आरबीसी में होते हैं, कार्बामिनो हेमोग्लोबिन और बाइकार्बोनेट। तो दोनों मिलाकर लगभग 93 से 95% ऑफ जो CO2 का ट्रांसपोर्ट है वो आरबीसी के अंदर होता है, ठीक है? 100 ml of deoxygenated blood carries about 4 ml of CO2 to the alveoli. Oxygen कितना कैरी करता है? 20 ml. CO2 कितना कैरी करता है? 4 ml, ठीक है? दोनों में देखो बहुत डिफरेंस दिख रहा है। फिर बात करते हैं रेगुलेशन ऑफ़ रेस्पिरेशन की कि हमारी बॉडी में कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो रेगुलेट करता है। तो सबसे पहली बात ध्यान से सुनो, ब्रेन से इसका पूरा मेंटेनेंस या रेगुलेशन स्टार्ट होता है। तो कैसे कैसे प्रेजेंट होता है भाई? रेस्पिरेटरी सेंटर पाए जाते हैं, कई रेस्पिरेटरी सेंटर हैं, जैसे मेडुला ऑब्लंगेटा में, मेडुला ऑब्लंगेटा के अंदर रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर पाया जाता है, जो रेस्पिरेशन की रिदम को मेंटेन करता है, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के रिदम को मेंटेन करता है। दूसरा है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, जो पॉन्स वेरोलाई में प्रेजेंट होता है। It moderate the function of respiratory rhythm centre. ये रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर का फ़ंक्शन मॉडरेट करता है, इसलिए इसे न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहा जाता है। Impulse from this center reduces the duration of inspiration and thereby alter respiratory rate. ये जो पॉन्स वेरोलाई में न्यूमोटैक्सिक सेंटर है, जो भी सिग्नल यहाँ से आते हैं तो वो इंस्पिरेशन की ड्यूरेशन को कम कर देते हैं, और इंस्पिरेशन की ड्यूरेशन को कम कर देते हैं तो इंस्पिरेशन फास्ट होने लगता है, यानी कम ड्यूरेशन के बीच होने लगता है। उसके साथ साथ कीमोसेंसिटिव एरियाज पाए जाते हैं बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में, ठीक है, अलग अलग पार्ट्स में, जैसे आओर्टिक आर्टरी आर्टरी और कैरोटिड आर्टरी में आओर्टिक बॉडी और कैरोटिड बॉडी होते हैं, वो हर समय हमारे ब्लड प्रेशर और उसके आयनिक कंसंट्रेशन को मेजर करते रहते हैं। तो आओर्टिक आर्च और कैरोटिड आर्टरी में आओर्टिक बॉडी और कैरोटिड बॉडी पाए जाते हैं, जो रिसेप्टर्स होते हैं और कीमोसेंसिटिव एरिया का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। फिर आते हैं रेस्पिरेटरी डिजीज की तरफ, यानी डिसऑर्डर्स की तरफ। तो अस्थमा जो कि एक एलर्जिक डिसऑर्डर है, difficulty in breathing causes wheezing sound due to inflammation of bronchi and bronchiole. Allergic disorder है अस्थमा, जिसमें आ, जो हमारा म्यूकोजा है रेस्पिरेटरी पैसेज का, उसमें स्वेलिंग आ जाती है, जिससे ल्यूमेन नैरो हो जाता है, डिफिकल्टी होती है ब्रीद आउट करने में, सांस छोड़ने में डिफिकल्टी होती है, और जब सांस छोड़ने की कोशिश करते हैं तो सीटी बजने जैसा साउंड प्रोड्यूस होता है, वीजिंग साउंड प्रोड्यूस होता है। दूसरा है एम्फाइसेमा, सिगरेट स्मोकिंग डिसऑर्डर बोलते हैं, जो लोग सिगरेट ज़्यादा पीते हैं उनकी एल्वियोलाई की वॉल डैमेज हो जाती है, जिससे रेस्पिरेटरी सरफेस कम हो जाता है और इसे सिगरेट स्मोकिंग डिसऑर्डर या सिगरेट स्मोकिंग सिंड्रोम भी कहा जाता है। थर्ड आते हैं ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, यानी जो कोई भी पर्सन कोई वर्क करता है, उसका कोई ऑक्यूपेशन है, उस ऑक्यूपेशन की वजह से जो उसे डिसऑर्डर्स डेवलप होते हैं रेस्पिरेशन से तो उसे ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर कहा जाता है। जैसे जो लोग माइंस में काम करते हैं, वो लोग को कॉमनली फाइब्रोसिस बहुत तेज़ी से हो जाता है, क्योंकि माइंस में जो पॉल्यूटेंट होते हैं वो ब्रीदिंग के साथ बॉडी के अंदर पहुँच जाते हैं तो उनमें फाइब्रोसिस बहुत फास्टली पाया जाता है। And that is why these workers are prescribed इनको बोला जाता है they are instructed to wear protective mask इन्हें माइंस में काम करते समय प्रोटेक्टिव मास्क पहनना चाहिए। ठीक है? ऐसा कहा जाता है किसको? लेबर्स को। लेकिन करते कितना है ये बात हम, हमें और आपको सभी को मालूम है, ठीक है? तो चलो बच्चों, मिलते हैं। ये था हमारा chapter breathing and exchange of gases. उम्मीद है आपने कवर किया होगा। नेक्स्ट आगे मिलते हैं अपने एक नए चैप्टर के साथ, जिसमें हम लोग सेंसरी ऑर्गन्स को डिस्कस करेंगे। Neuro neural control and coordination का पार्ट है, सेंसरी ऑर्गन्स को डिस्कस करेंगे बच्चों, ठीक है? चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। गुड नाइट सभी को, ठीक है? Take care, bye bye.